तो जो टेस्टिस होता है वो क्या होता है, शरीर के बाहर होता है ताकि वो टेम्परेचर को कम कर सके। इसलिए पेशाब का टेम्परेचर सैंतीस डिग्री होता है और पेशाब गर्म होता है, लेकिन स्पर्म का टेम्परेचर कभी भी सैंतीस नहीं होता और स्पर्म कभी भी गर्म नहीं होता है। समझ में आ गया ये शरीर के बाहर क्यों रहता है? अगर हम इस वैस को काट दिए, वैस को क्या कर दिए, काट दिए, तो स्पर्म बनेगा, लड़की के पीछे वो वैसे ही आकर्षित होगा जैसे वो पहले होता था, लेकिन वो स्पर्म बाहर नहीं आ पाएगा क्योंकि उस अंदर ही रह जाएगा और उसका लाइसोसोम उसको मार के खत्म कर देगा। बच्चे को जन्म नहीं दे सकता है, लेकिन वो सेक्सुअल एक्टिविटीज में भाग ले सकता है। लेकिन अगर किसी का यही हटा दिए ऑपरेशन करके, ये टेस्टिस ही काट के निकाल दिए, जैसे सांड से बैल बना दिया जाता है, बतरू जो होता है ऐसा बकरी का हस्बैंड महकते रहता है ऐसा वो, और एक खस्सी होता है ऐसा, खस्सी तो बहुत साफ सुथरा रहता है ऐसा, किसी को कोई दिक्कत, जिसके अंदर टेस्टोस्टेरोन ज्यादा रहता है वही ज्यादा लड़कियों के पीछे चक्कर पकड़ करते रहता है टेस्टोस्टेरोन। और स्पर्म तो होता है, ये तो जनन के समय काम कर गया। मुख्य जनन अंग ये टेस्टिस है, पेनिस तो केवल पहुंचाने का काम करता है, अदरवाइज उसका कोई काम नहीं है। इस डायरेक्शन से क्या जा रहा है, स्पर्म जा रहा है, यहां से क्या जा रहा है, स्पर्म, और इधर से क्या जा रहा है, यूरिन, यूरिन, यूरिन जा रहा है ना। अब यहां पर एक कोई ना कोई रुकावट होनी चाहिए ना कि भैया जब स्पर्म जाए तो पेशाब को रोक दे, और जब पेशाब जाए तो स्पर्म को रोक दे, दोनों एक साथ नहीं आ सकता है यहाँ पर। तो यहाँ एक दरवाजा लगा रहता है जिसे हम लोग कहते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड कहते हैं। ये स्पर्म को रोक के रखता है पेशाब के लिए। जिसमें ये प्रोस्टेट ग्लैंड कमजोर होता है वैसे व्यक्ति जो होते हैं जब वो कभी रात, रात में सोते हैं या कभी सोते हैं तो उनकी मेंटली डिसऑर्डर की वजह से इनका टेस्टिस जो होता है स्पर्म बनाने लगता है, और ये प्रोस्टेट ग्लैंड उतना अच्छा काम नहीं कर रहा होता है तो उनका अपने से वो उसका स्पर्म बाहर आ जाता है। जिस ये बीमारी होती है, इसको डॉक्टर से इलाज कराने पे ये ठीक हो जाती है। समझ में आ रहा है कि नहीं आएगा? तो ये बीमारी बहुत अजीब चीज है क्योंकि स्पर्म जो होता है वो एनर्जी में बहुत ज्यादा उसमें एनर्जी लॉस होता है, तो अपने से बन के अगर बाहर चला जाता है तो भी दिक्कत है। किसी किसी में क्या होता है कि वो कंटिन्यू बन रहा होता है और पेशाब के रास्ते आ रहा होता है, तो उसका भी शरीर पे काफी ज्यादा गहरा इफेक्ट पड़ता है। मैस्टरबेशन उसे कहते हैं कि बिना सेक्स के सेक्स की फीलिंग करना मैस्टरबेशन कहलाता है। और इसमें क्या करता है, पुरुष अपने स्पर्म को जानबूझ के बाहर निकालता है। अगर ये ज्यादा कर देता है पुरुष, जब कभी भी ज्यादा ओवर मैस्टरबेशन हो जाता है तो ये प्रोस्टेट ग्लैंड कमजोर हो जाती है, फिर उसको एक लंबा चौड़ा खामियाजा भुगतना पड़ता है आगे जाके, और ये एक प्रोस्टेट कैंसर का रूप ले लेता है। मर्दों में सबसे कॉमन है प्रोस्टेट कैंसर और महिलाओं में सबसे कॉमन है ब्रेस्ट कैंसर। ब्रेस्ट कैंसर इसलिए होता है क्योंकि महिलाएं आजकल अपने बच्चे को दूध नहीं पिला रही हैं और उनको फैशन भागल जा रहा है, तो कैंसर हो जाएगा तो घूमियो तू फैशन करके।